लाइव। नमस्कार साथियों, मैं राहुल शर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit पर। सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग, पहले तो ये बता दीजिए, सबके हालचाल ठीक हैं? सचिन मौर्य, राधे राधे भैया। आर डब्ल्यू ए का रसगुल्ला, खुशी तुम नहीं पढ़ती, रसगुल्ले साहब आप ही पढ़ लो, खुशी की चिंता क्यों कर रहे हो। प्रियंका दरोगा, हप्पू सिंह, संजय, कंचन वर्मा, आकाश, सरवन बेटा स्वागत है। सभी लोग जल्दी से जल्दी क्लास से जुड़ेंगे, सभी का स्वागत है। जल्दी से सभी लोग क्लास से जुड़ेंगे। प्रैक्टिस सेट नंबर सोलह, सोलहवां प्रैक्टिस सेट आपके लिए बिल्कुल रेडी है, बहुत ही शानदार क्वेश्चनों के साथ। तो जल्दी से सभी लोग पहले तो फटाफट से क्लास को शेयर कर दीजिए। सभी का स्वागत है। सचिन मौर्य, राधे राधे। आकाश भैया स्वागत है। चलो नेहा राठौर, वीर सागर, अनमोल भैया, कीर्ति, जितेंद्र, मोहित कुमार, स्वागत है, स्वागत है आप सभी का। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा जी आपके सामने स्क्रीन पर। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा स्क्रीन पर, आप लोग आंसर बताओ क्या होने वाला है। वो कह रहा है यदि ए एंड बी का अर्थ है ए बी का पिता है, ए एट the rate B का अर्थ है ए बी की बहन है, तो निम्नलिखित में से एच एम का पिता किस ऑप्शन में बनने वाला है। एच जो है वो एम का पिता किस ऑप्शन में बनने वाला है। एट the rate का अर्थ क्या है, एट the rate का अर्थ है बहन। तो आप खुद देखो एट the rate का अर्थ बहन है, तो यहां पर इसका तो चिन्ह ही नेगेटिव बना, तो ये तो आंसर होने से रहा। ऐसे चेक करना होता है एग्जाम में। एच एच एम का पिता, यहां कह रहा है ये इसकी बहन है, ये बहन है, तो इसका जेंडर ही मालूम नहीं पड़ा, ये कुछ भी हो सकता है, तो हम नहीं कह सकते कि ये सही होगा, है ना, क्योंकि एट the rate का अर्थ क्या है, बहन। पहला वाला दूसरे की बहन है, दूसरे वाला का तो जेंडर ही नहीं पता वो क्या है, छोड़ देना वहां पर। फिर यहां आप देखोगे यहां इसकी बहन ये हो जाएगी, इसकी बहन ये हो जाएगी, और एंड का अर्थ क्या दिया था, पिता, इसका पिता ये होने वाला है, प्लस हो जाएगा। इसकी बहन है, बहन की बहन बहन होती है, और बहन का पिता जो है वो पिता होता है। एच एम का पिता बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी की सहायता से। एग्जाम में टाइम भी बचाना होता है तो थोड़ा सा ऑप्शनों को साथ लेकर चलना होता है, स्पीड के साथ। चीजों में जो गलतियां होती हैं उनको साइड कर दिया करो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको बताना है यहाँ कौन सा डाइस बनाया जा सकता है और कौन सा नहीं बनाया जा सकता। दिख रहा है क्या सभी को क्वेश्चन? इंटू लगा देना भाई थोड़ा सा। ये एल है, मैं और थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ। ये यहाँ पर ए दिया है बेटा, ये वाला एच दिया है। अब आपको शायद बिल्कुल साफ साफ नजर आएगा, एल ए और ये वाला जी, ठीक है। यहाँ पर ये वाला जी दिया है आपको, और ये वाला के दिया है, और ये वाला ए दिया है।
तो आप पहले क्या करोगे, अपोजिट निकालोगे, दोनों डाइस को कंपेयर करोगे, अपोजिट निकालोगे। एच का अपोजिट पूरा कॉलम छोड़ना पड़ेगा, एच का अपोजिट ये वाला के हो जाएगा, है ना, एच का अपोजिट आएगा के। फिर ए से चलोगे, पूरा बॉक्स छोड़ना पड़ेगा, ए का अपोजिट आएगा एफ, ए का अपोजिट क्या आएगा, एफ आएगा। फिर मुझे एल से चलना है तो एल से इधर चलूंगा, पूरा बॉक्स छोड़ दूंगा, एल का अपोजिट ये वाला क्या हो जाएगा, जी हो जाएगा, एल का अपोजिट ये वाला जी हो जाएगा। अब इसने पूछा है कौन सा बनाया जा सकता है, कौन सा नहीं बनाया जा सकता। तो क्या एल एच ए पॉसिबल है? एल ए एच पॉसिबल है, एल ए जी पॉसिबल है, एल और जी, एल और जी एक दूसरे के क्या थे, दुश्मन थे, पॉसिबल नहीं है, वो अपोजिट फेस पर थे तो एडजेसेंट नहीं हो सकते किसी भी हालत में। जी के ए, जी के और ए तीनों अलग अलग हैं, पॉसिबल हैं, तो आप कहोगे फर्स्ट और थर्ड पॉसिबल है, एक और तीन बनाया जा सकता है। चलो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा जी। एक बड़े घन की प्रत्येक अक्ष पर 18 बराबर कटाव लगाए गए हैं, तो कितने छोटे घन प्राप्त होने वाले हैं? भाई फटाफट से बताओ आपका आंसर क्या आने वाला है। स्पीड में आप लोगों का आंसर जल्दी से चेक करो, कौन सा ऑप्शन बिल्कुल शानदार होने वाला है। इसने बोला है 18 बराबर कटाव। बेटा आप खुद सोचो, जब आप जब आप किसी भी वस्तु के किसी भी वस्तु में अगर तीन कट लगाते हो, एक दो तीन, उसके टुकड़े कितने बनते हैं, चार बनते हैं ना। किसी भी वस्तु को आप देखोगे, अगर उसमें आप अगर उसमें आप तीन कट लगाते हो तो वहां पर कितने टुकड़े हो जाएंगे, वहां पर टुकड़े हो जाएंगे चार। तो फटाफट से आप लोग मुझे इसका आंसर बता दो, इसके अकॉर्डिंग थोड़ी सी हिंट मैंने आपको दे दी है, तो आंसर आप लोगों का क्या होगा। तैंतीस सौ पिछहत्तर दे रहे हैं बहुत से स्टूडेंट, तैंतीस सौ पिछहत्तर। बेटा मेरी बात सुनना, जब वो कह रहा है अट्ठारह कट लगाए गए हैं प्रत्येक अक्ष पर, है ना, लंबाई के अनुदिश भी, चौड़ाई के अनुदिश भी, ऊंचाई के अनुदिश भी। अगर मैं किसी पर तीन कट लगाता हूं तो इसके टुकड़े कितने होते हैं, चार होते हैं ना टुकड़े। अब वो अट्ठारह कट लगा रहा है, अगर वो ऐसे अट्ठारह कट लगाएगा तो टुकड़े कितने बनेंगे, अगर अट्ठारह कट हुए तो टुकड़े कितने बने, उन्नीस टुकड़े, एक एक्स्ट्रा बनेगा, एक एक्स्ट्रा बनेगा या नहीं बनेगा, बस तो उन्नीस की पावर तीन कर देना है, आंसर हो जाएगा।
कितने छोटे घन बनेंगे? ये n की वैल्यू आ गई एक अक्ष पर प्राप्त घनों की संख्या, है ना, 19, और टोटल जो क्यूब बनेंगे वो n की पावर तीन। टोटल क्यूब कितने होते हैं? n की पावर थ्री, यानी कि 19 की पावर तीन कितना होता है आप सभी लोग जानते हो, 19 की पावर तीन अड़सठ सौ उनसठ, ऐसा ही है, six eight five nine. Very good, बहुत शानदार। कहाँ है? इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज। अड़सठ सौ उनसठ, अड़सठ सौ उनसठ, six eight five nine. Next, अगला प्रश्न आपके सामने। अशर अहमद, ईद मुबारक नहीं दोगे? बेटा आज ईद है क्या? बेटा मुझे तो इसके बारे में जानकारी नहीं है, अगर है तो आपको मुबारक बहुत बहुत, है ना, मुझे जानकारी नहीं है बेटा रियली में ही। एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें से एक पद गलत है, दिए गए विकल्पों में से उस गलत पद को चुनिए। फटाफट से बताओ क्या आंसर आने वाला है। अच्छा कल है तो कल है तो कल के लिए कल देंगे ना, बधाइयां तो कल मिलेंगी, आज ही क्यों मांग रहे हो, अभी एक दिन पहले ही। इकतालीस, अड़तीस, तीस, एक पद गलत है, गलत वाला पद ढूंढना है भाई। आप इकतालीस से अड़तीस, ये माइनस का इकतालीस, ये माइनस का अड़तीस, तो यहां प्लस का थ्री हो रहा है। माइनस के अड़तीस से माइनस के तीस पर जाओगे तो यहां प्लस का एट हो रहा है, प्लस का एट, और यहां चलोगे तो तीस और ये माइनस का कितना छह, माइनस का यहां लिख दूंगा मैं ट्वेंटी, सॉरी प्लस का ट्वेंटी फोर। यहां चलूंगा ये माइनस का छह, उधर बयालीस है, बयालीस और छह हो जाएगा अड़तालीस, प्लस का अड़तालीस। यहां चलूंगा तो तीन में से दो गया एक और छह में से चार गया दो, ये प्लस का एक सौ इक्कीस हो रहा है। तो गड़बड़ कहां पर रही बेटा? ये तो आपका हो गया आ, दो की पावर दो माइनस का एक, ये हो गया तीन की पावर दो माइनस का एक, ये हो गया चार की, चार नहीं पाँच है, पाँच की पावर दो माइनस का एक, ये हो गया सात की पावर दो माइनस का एक। तो यहाँ ग्यारह की पावर दो माइनस एक करना था ना, इसने तो डायरेक्ट ही ग्यारह की पावर लिख दिया, ग्यारह की पावर लिख दिया, तो यहाँ जुड़ना तो 120 था, लेकिन इसने जोड़ दिया 121, तो एक सौ तिरसठ गलत है, 163 यहाँ पर रॉन्ग है। सुबह की क्लास में आपको यही चैप्टर कराया है, wrong number series, wrong number series. तो भैया यहाँ पर एक सौ तिरसठ जो है वो गलत लिखा हुआ है, 163। नेक्स्ट, अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, क्वेश्चन नंबर पांच। फटाफट से बताओ इसका सही जवाब क्या होने वाला है। क्वेश्चन नंबर पांच चेक करो, बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है और एग्जाम में एसएससी के द्वारा पूछा भी गया है। देखो बिल्कुल नॉर्मल सा क्वेश्चन है, बस आपको लॉजिक लगाना है, क्या लॉजिक है।
चेक करो फटाफट से। इसको देखो, ये सर्कल इस कोने पर है। अब इस फिगर को घुमाया गया है 90 डिग्री पर, कैसा? एंटी क्लॉकवाइज, फिर 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, फिर 90 डिग्री, फिर 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, तो यानी कि ये पहुंच जाएगा इस वाले कॉलम में। इस वाले कॉलम में यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, हर किसी में है। और सर्कल जो है इससे बिल्कुल अलग है, इसने इसको मिला के रखा है, बिल्कुल गलत है ना। और क्या चीज़ होनी चाहिए, यहाँ एरो गलत दिए हैं, देखो ये वाले एरो गलत दिए हैं। और सबके नीचे लाइन आ रही थी, यहाँ लाइन नहीं आई हुई, तो ये गलत। ऑप्शन नंबर बी राइट है, ऑप्शन नंबर बी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः, अल्फाबेट सीरीज, ये चलेगा आपका कल की क्लास में चैप्टर, ये वाला अल्फाबेट और रिपीटेड सीरीज वाला कल की क्लास में मॉर्निंग में, ठीक है ना। तो साथ ही साथ देखो सभी चैप्टर्स आपके रिवाइज भी हो रहे हैं इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। कैलाश बेटा मेरिट लिस्ट लगती है, उसके अकॉर्डिंग ही पास और फेल बताए जा सकते हैं, ऐसे कैसे बता दूं कि कितने पर लगती है, हैं? पेपर आ गया कठिन तो डाउन हो जाएगी, पेपर आसान आया तो थोड़ी और ऊपर चली जाएगी। एक्स चौबीस और तीन सत्ताईस, एक और तीन चार, चार और तीन सात, सात और तीन दस पर क्या आएगा, जे प्लस का थ्री हो रहा है। जे वाला एकमात्र ऑप्शन है, आगे मुझे जाना ही नहीं है, कहानी यहीं पर समाप्त कर देना, बाकी गलत। टाइम बचाना है, टाइम बचाना है। नेक्स्ट भाई, दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं, दिखाई दे रहा है ये, दी गई आकृति में कितने त्रिभुज होने वाले हैं। इस आकृति में कुल त्रिभुजों की संख्या फटाफट से आप मुझे बता दो, आपका आंसर क्या होने वाला है। त्रिभुजों की संख्या चौबीस। अब चौबीस के पीछे ही भागने लग जाएंगे देखो सारे, चाहे चौबीस गलत सही बेशक से, पर चौबीस के पीछे ही भागेंगे अब सब, इतना मुझे भरोसा है। देखो चौबीस ही चौबीस दिखाई दे रहा है <laughs> चौबीस, क्योंकि एक ने अगर चौबीस दे दिया, चौबीस सही भी है या गलत भी है कुछ पता नहीं। अरे ध्यान से करो, कोई जल्दबाजी थोड़ी ना है कि आप जल्दी ये क्वेश्चन का आंसर दे दोगे तो आपको इनाम मिलेगा कुछ। भाई मैंने बताया था अगर इस प्रकार की फिगर कहीं आपको दिख रही है तो इसमें तीन त्रिभुज होते हैं, कैसे, एक दो और एक पूरा बड़ा वाला। अब इसमें लाइन जितनी भी बन जाएंगी उतने ही दुगने कर देना, तीन तो यहां बनेंगे इस लाइन पर, जितनी लाइन आएंगी उतना ही उसमें ऐड कर दिया जाएगा, तीन दूनी छह। तो यहां पर यही चीज आपको दिख रही होगी। सबसे पहले आप इस वाली फिगर में ढूंढोगे बेटा, इस वाली फिगर में आप ढूंढोगे तो यहां तीन और तीन छह बन रहे हैं या नहीं बन रहे बताओ, वही तो चीज थी। तो छह तो हो गए इसमें। सेम कंडीशन पर बेटा यहां से यहां तक चलूंगा तो छह इस वाले में हो जाएंगे, अपोजिट बनी हुई थी, छह इसमें हो जाएंगे। एक यहां पर बनी हुई है नीचे की तरफ, क्योंकि मैं इसको भी तो काउंट करूंगा ना, इसको भी तो काउंट करूंगा। नीचे की तरफ ये बन रहा, छह इसमें हो जाएंगे, छह तिया अट्ठारह, अट्ठारह तो नॉर्मल बन चुके हैं। अब साइड वाले गिन लो, साइड में कौन कौन से आ रहे हैं। एक तो ये बनेगा साइड में, ध्यान से देखो, एक तो ये बनने वाला है, सेम कंडीशन पर एक ये बनेगा इधर वाला, है ना। छह तिया अट्ठारह तो मैं लिख दूंगा साइड में नोट करके, छह तिया अट्ठारह। इसके बाद इसके बाद वाले जो आएंगे वो आपको देखने हैं। एक तो ये पिंक आ गया, ये पिंक आ गया, एक ये वाला ग्रीन हो जाएगा पूरा बड़ा, और इधर से ये पूरा ग्रीन हो जाएगा पूरा बड़ा। तो प्लस के चार और लिख देना, क्योंकि दो पिंक वाले आए, दो ग्रीन वाले, अट्ठारह और चार बाईस। Option number D, option number D बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर आठ, फटाफट से देखो। जय, शिवम, श्याम, रोहन और रमन की ऊंचाइयों की तुलना की गई है। श्याम की लंबाई जय की लंबाई से ना तो अधिक है ना ही कम है। जय की लंबाई केवल तीन व्यक्तियों से कम है। रमन की ऊंचाई रोहन से अधिक है लेकिन शिवम से कम है। तो कितने व्यक्तियों की लंबाई श्याम से अधिक लेकिन शिवम से कम है? देखो भाई, क्वेश्चन में क्या दिया गया है? क्वेश्चन में दिया गया है जय, शिवम, श्याम, रोहन और रमन, पांच लोग हैं। श्याम की लंबाई जय की लंबाई से ना तो ज्यादा है, श्याम की लंबाई ना तो जय से ज्यादा है और ना ही कम है, तो श्याम और जय दोनों बराबर हाइट के हैं। जय की लंबाई केवल तीन व्यक्तियों से कम है, तीन से कम है तो एक, दो और तीन इससे ऊपर आएंगे, पांच के पांच आ चुके हैं। अब उसने अगली लाइन में क्या बोला? रमन की ऊंचाई रोहन से अधिक है, रमन की ऊंचाई रोहन से अधिक है, रमन की ऊंचाई रोहन से अधिक है, लेकिन लेकिन शिवम से कम है। तो ये तीनों जो हैं वो ऊपर जाकर पहुंच जाएंगे, शिवम से कम है तो इसका अर्थ है मैं शिवम को सबसे ऊपर रखूंगा, शिवम आएगा सबसे ऊपर शिवम, और रमन उसके जस्ट नीचे आएगा रमन, और रमन के जस्ट नीचे कौन आने वाला है? रोहन। रमन के जस्ट नीचे आने वाला है रोहन यहां पर, और ये दोनों एस और जे यहां पर थे, दोनों के दोनों। पूछा किसका गया है?
कितने व्यक्तियों की लंबाई श्याम से अधिक लेकिन शिवम से कम है? श्याम यहाँ पर था, शिवम से कम, श्याम से ज्यादा, केवल और केवल दो बच्चे बैठे इन दोनों के बीच में। Only two, only two, option number C आपका राइट है। नेक्स्ट, 108 के एन थ्री बराबर 26। अब की बार सी एच एस एल के एग्जाम में ये क्वेश्चन था भाई इस तरीके का, सी एच एस एल के एग्जाम में मैं आपको बता दूं इस तरीके का क्वेश्चन था, फाइंड द मिसिंग नंबर वाला, ठीक है, पहचानना आपको, आपको बताना है आपका आंसर क्या होगा। 108 के एन थ्री छब्बीस लिखा है तथा चार एन पिचानवे के पाँच बराबर चौरासी, पचपन के फाइव एन सिक्स बराबर क्या? आशमा अफसर क्या कह रही है सर हमारा भी नाम ले लो। बेटा नाम से क्या कुछ हो जाएगा मुझे ये बताओ, नाम लेने से। हाँ अगर आपका सिलेक्शन हो जाए या आपको जॉब मिल जाए तो मैं तो यहाँ सबका नाम एक तरफ से बोलना स्टार्ट कर दूंगा, पढ़ाऊंगा ही क्यों फिर, नाम ही बोलूंगा फिर तो, ठीक है। बेटा क्वेश्चनों पर ध्यान दो, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है क्वेश्चनों पर ध्यान देना। अगर समझ में आ रहा है तो ठीक, नहीं आ रहा है तो कोशिश करो करने की। स्टूडेंट दे रहे हैं इसका आंसर 72, चलो देखते हैं कुछ है। 18 छिक्के कट गया पूरा पूरा, और छः तीन नौ, नौ तिया सत्ताईस माइनस एक, छः तिया अट्ठारह प्लस के आठ छब्बीस, और अगर मैं इधर काटूंगा तो पाँच से ये कटेगा उन्नीस बार, और उन्नीस से मुझे ये बनाना है तो गुणा ही करनी पड़ेगी भाई। छः तिया अट्ठारह, छः तिया अट्ठारह, इस एन का अर्थ है गुणा, है ना, अट्ठारह और प्लस का आठ अपनी तरफ से जोड़ना पड़ रहा है। देखो के का अर्थ तो है भाग, एन का अर्थ है गुणा, और फिर उसके बाद प्लस आठ अपनी तरफ से है, और इस एन का अर्थ है गुणा। उन्नीस चौके कितना हो जाएगा छिहत्तर, छिहत्तर में आठ जोड़ूंगा तो चौरासी बन गया। के का अर्थ भाग है, एन का अर्थ क्या है गुणा है। पांच से काटूंगा ग्यारह बार, और ग्यारह छिक्के छियासठ, छियासठ में आठ जोड़ना है तो छियासठ। भाई आप लोग तो बहत्तर दे रहे थे, हैं, गलत कर गए आप लोग। सेवेंटी टू नजर आ रहा था अभी थोड़ी देर पहले सभी का, सेवेंटी फोर है, छियासठ और आठ, ये आठ अपनी तरफ से जोड़ना पड़ रहा है, अलग से, अलग से जोड़ना पड़ रहा है अपनी तरफ से। Seventy four, seventy four. नेक्स्ट अगला प्रश्न ये रहा क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस फटाफट से चेक करो, आंसर बताओ क्या होने वाला है, क्या होने वाला है इसका सही जवाब। पेपर फोल्डिंग एंड कटिंग, कागज मोड़ना और काटना। चेक करो जल्दी से आंसर क्या होगा।
जब इस कागज को आप ऊपर की तरफ ओपन करोगे, ऊपर की तरफ, तो ध्यान से देखना ये वाली लाइन तो इससे, यानी कि ये रेक्टेंगल कंप्लीट होगा पूरा। ये ट्रायंगल नीचे की तरफ है तो ये हो जाएगा ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ होगा कुछ इस तरीके से। दूसरा वाला नीचे से ऊपर की तरफ था तो ये ऊपर से नीचे की तरफ हो जाएगा, यानी कि इस तरीके से। ये वाला रेक्टेंगल पहुंच जाएगा यहाँ पर, इतना काम। अब इसको इधर की तरफ छाप देना सेम कंडीशन के अकॉर्डिंग। तो पहचानो किसमें क्या गलती है, गलतियां ढूंढो, सही आंसर आपको दिखेगा। पहले में तो यही गलती है कि ये दोनों ट्रायंगल नीचे की तरफ क्यों है, हमारे वाले में तो ये ऊपर की तरफ था, ऊपर की तरफ, ये तो गलत। चलो ये ऊपर की तरफ, ये नीचे की तरफ, ये ऊपर की तरफ ठीक है लगभग लगभग। इसमें क्या दिक्कत है, इसमें क्या दिक्कत है, ये दोनों नीचे की तरफ दे दिए जबकि दोनों नीचे की तरफ तो है ही नहीं, गलत। इसमें क्या दिक्कत है, आप देखोगे इन तीनों रेक्टेंगल और ट्रायंगल का बेस इक्वल है, तीनों एक ही बेस पर है और यहाँ एक बेस पर नहीं है क्योंकि ट्रायंगल थोड़ा सा ऊपर दिया है, ट्रायंगल थोड़ा सा ऊपर दिया है, तो ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका अत्यंत शानदार होगा, अत्यंत शानदार। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, यहां भी आपको गलत पद बताना है। गलत पद के क्वेश्चन क्यों रखे मैंने आज दोनों, क्योंकि आज मैंने मॉर्निंग क्लास में यही चैप्टर आपको कराया था, इसलिए आपके लिए स्पेशल में ये रखा है। तो फटाफट से बताओ आंसर क्या होगा। छियासी, तिरानवे, एक सौ सात, एक सौ पंद्रह, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ पैंतीस, एक सौ उनचास। स्पीड में, स्पीड में आंसर आना चाहिए भाई, फटाफट से। छियासी से तिरानवे की तरफ जाना है, कैसे जाओगे? साफ साफ नजर आ रहा है सात जुड़ रहे हैं, है ना? ऐसे ही करो तो आगे की तरफ भी। तिरानवे से 107 की तरफ जाओगे तो सात और सात चौदह प्लस हो रहे हैं, 107 प्लस का आठ पंद्रह, पंद्रह और तेरह अट्ठाईस, अट्ठाईस और सात पैंतीस, पैंतीस और इधर चौदह उनचास। भाई सात चौदह आठ तेरह सात चौदह, ऐसे तो ये तो फिर गड़बड़ हो गई। सेवन फोर्टीन, सेवन फोर्टीन होना चाहिए ना, सेवन फोर्टीन, तो यहाँ भी सेवन फोर्टीन का पेयर बनता तब जाकर सीरीज अच्छी होती। तो यानी कि यहाँ एट की जगह पर मुझको सेवन जोड़ना है, तो एक सौ सात में सात जोड़ेंगे तो एक सौ चौदह हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, वन फोर्टीन। अब आगे देखोगे तो अपने आप ऑटोमेटिक ही आपका ये चौदह का डिफरेंस यहाँ बन जाएगा। देखो एक सौ चौदह और चौदह अट्ठाईस, तो इसका अर्थ है ये चीज यहाँ गड़बड़ थी, तो ये एक सौ पंद्रह यहाँ गलत लिखा हुआ है, एक सौ पंद्रह यहाँ गलत लिखा हुआ है, इसकी जगह पर एक सौ चौदह होना चाहिए था। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, डायग्राम बनाओ, चेक करो कौन सा निष्कर्ष सही होगा और कौन सा गलत होगा। सभी बोतल कूलर हैं, जितनी भी बोतल हैं वो सभी की सभी क्या हैं, कूलर हैं, कोई भी पंखा कूलर नहीं है। कौन सा निष्कर्ष सही है और कौन सा गलत?
ऑल बोटल्स आर कूलर, सभी बोतल जो हैं वो क्या हैं, वो कूलर हैं, कूलर हैं। कोई भी पंखा कूलर नहीं है, कोई भी no fan is cooler, fan आपका बिल्कुल अलग आ जाएगा, मना कर दिया बिल्कुल साफ साफ। कुछ बोतल पंखे नहीं है, बोतल का कुछ हिस्सा पंखा नहीं है, बोतल तो एक भी पंखा नहीं है, तो कुछ वाला तो वैसे भी राइट होता है, है ना। Some coolers are bottle, some coolers, coolers का कुछ हिस्सा बोतल का है, बिल्कुल है जी। सभी पंखे बोतल हैं, सभी पंखे क्या बोतल के अंदर? ना जी ना, बिल्कुल गलत। केवल फर्स्ट और सेकंड, ओनली फर्स्ट और सेकंड, केवल निष्कर्ष एक और दो अनुसरण करता है। नेक्स्ट, दिए गए आरेख के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, यह आपको बताना है। The bulb which is not a lamp is number two, वह बल्ब जो लैंप नहीं है की संख्या दो है। The total number of teas is thirty two, चाय की कुल संख्या बत्तीस है, चाय की कुल संख्या बत्तीस है। कौन सा सही है और कौन सा गलत, चेक करो, चेक करो फटाफट से आपका क्या आंसर होने वाला है। दोनों सही है। ओ भाई, वह बल्ब जो लैंप नहीं है, वह बल्ब, ऐसे बल्ब जो लैंप नहीं है, लैंप में नहीं होने चाहिए, तो लैंप के लिए तो मना कर दिया भाई, लैंप के लिए क्या कर दिया उसने, मना कर दिया। तो जो चीजें लैंप में आ रही हैं मैं उनको क्या करूंगा, हटा दूंगा। लैंप में जो भी चीजें आ रही हैं, तो यहां तो फर्स्ट वाला राइट हो गया ना। वो कह रहा है दो ऐसे बल्ब जो लैंप नहीं है, लैंप में नहीं आना चाहिए, मैंने लैंप हटा दिया, बचा क्या हमारे पास, दो बचा भैया। तो फर्स्ट वाला तो हो गया आपका राइट, फर्स्ट वाला क्या हो गया आपका राइट हो गया। अब दूसरे वाले पर आ जाओ, दूसरे वाले पर आ जाओ। चाय की कुल संख्या बहत्तर है। चाय कहां पर है, चाय कहां पर है, ये रही चाय यहां पर। चाय की कुल संख्या कितनी है, चाय की कुल संख्या क्या बत्तीस है? ग्यारह और आठ उन्नीस, उन्नीस और बारह इकतीस और एक बत्तीस, पूरा बन रहा है तो बत्तीस है ना, बत्तीस बन रहा है, ये भी बिल्कुल राइट है, बत्तीस बन रहा है थर्टी टू। तो दोनों के दोनों क्या हो गए सही। आप ऑप्शन को कौन से को टिक करोगे, ये इंपॉर्टेंट है सबसे ज्यादा इस क्वेश्चन में। वैसे तो चीजें आसान थी, आपने कर लिया सॉल्व, लेकिन जब ऑप्शन को टिक करोगे एग्जाम में तो कौन सा ऑप्शन सही है मुझे ये बता दो, ए बी सी डी कौन सा सही है, कौन सा सही है ऑप्शन, ऑप्शन बताओ बेटा कौन सा सही है, ऑप्शन बताओ, ऑप्शन बताओ जल्दी से, option A B C D, A B C D. देखो बहुत से स्टूडेंट एक ही तरफ भाग रहे हैं, बहुत कुटाई कर दी जाएगी आपकी अच्छे तरीके से। यहां पढ़ लो लिखा हुआ क्या है, क्वेश्चन को सही करने के बाद भी आप एग्जाम में उसका अगर आंसर गलत करके आते हो तो फिर मामला खराब। कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है ये पूछा है उसने, कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है, कौन सा कथन सही नहीं है, कौन सा कथन गलत है। यहां तो दोनों सही आ रहे थे तो ऑप्शन चूज करोगे आप इस वाले को, ना तो पहला गलत है ना ही दूसरा गलत है, क्योंकि दोनों सही हैं, दोनों क्या हैं, सही हैं। तो ऑप्शन नंबर डी को चूज करना है एग्जाम में, इसको पढ़ लेना अच्छे से। क्वेश्चन नंबर चौदह, यहां आपको फिगर दी गई है और फिगर में पहचानना है कि जो रिलेशन पहली फिगर का दूसरी फिगर के साथ है वही रिलेशन तीसरी फिगर का चौथी फिगर के साथ होना चाहिए। चेक करो, क्वेश्चन आपके सामने है। सर मैं एनालॉजी कैसे अच्छी करूं? बेटा एनालॉजी के लिए जो टॉपिक्स मैंने आपको क्लास में बताए थे उनको अच्छे से मजबूत कर लेना, पूरा चैप्टर अच्छे से मजबूत हो जाएगा, जो टॉपिक्स मैंने आपको वहां बताए थे क्लास में। भाई देखो इसने क्या किया, इस फिगर को, ये जो एरो है ना, एरो, उसको यहां से 45 डिग्री पर एंटी क्लॉकवाइज में रोटेट किया गया है। 45 डिग्री में एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। तो अब ये जो गुणा है मैं इसको भी 45 डिग्री पर, एरो को मैं 45 डिग्री पर रोटेट करूंगा तो एरो आएगी इधर की तरफ और ये वाला बॉक्स जो है ये जाएगा ऊपर की तरफ कुछ ऐसे। ये दो चीज़ें तो सेम रहने वाली हैं क्योंकि जो ऊपर की चीज़ें थी आप यहाँ भी देख पा रहे हो, यहाँ पर ट्राइंगल बना हुआ है, तो जो ऊपर की चीज़ें थी उनमें कोई बदलाव नहीं किया गया, उनमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है बिल्कुल भी, हल्का सा बस रोटेट किया गया है एंटी क्लॉकवाइज में 45 डिग्री पर। तो मैं भी इसको एंटी क्लॉकवाइज पर 45 डिग्री पर रोटेट करूंगा ऐसे। अब उसने क्या किया, नीचे की जो दोनों चीजें थी, एक तो ये आधा सर्कल है और एक यानी कि सी बना हुआ है और पूरा सर्कल बना हुआ है, इनकी पोजीशन चेंज कर दी क्योंकि ट्राइंगल के नीचे सर्कल था, इधर ट्राइंगल के नीचे सी आ गया। तो भैया इस एरो के नीचे जो सर्कल है ना वो अब एरो के नीचे नहीं आएगा, वो इधर के नीचे आएगा। ये आधा सर्कल जो था वो इधर की तरफ पहुंच जाएगा ऐसे। ये बात बनने वाली है। तो ऑप्शन कौन सा सबसे बेस्ट है, ये तो पहले ही गलत हो गया क्योंकि यहाँ क्रॉस बन रहा है, इसमें सर्कल आएगा इसके नीचे, ये ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है। इसमें आधा सर्कल नीचे दिया था तो ये ये गलत होगा बिल्कुल ही। नेक्स्ट, ये है आपको ढूंढनी है कि ये जो क्वेश्चन फिगर है वो कौन सी आंसर फिगर में एम्बेडेड है, यानी कि अंतर्निहित है, घूर्णन की अनुमति नहीं है, फिगर को रोटेट नहीं कर सकते। जो क्वेश्चन फिगर है ये आपको पहचान कर निकालनी है कि किस आंसर फिगर में छिपी हुई है। जल्दी से बताएंगे सभी लोग।
फर्स्ट वाले में क्या मिल रहा है? ट्राइएंगल बिल्कुल मिल रहा है एकदम शानदार तरीके से, लाइन भी मिल रही है, है ना, अगर मैं लाइन को देखूं तो, लेकिन इधर ये वाली लाइन मुझको नहीं मिली, गलत हो जाएगा। दूसरे वाले में ट्राइएंगल ढूंढूंगा, यहां पर ट्राइएंगल मिल गया लेकिन नीचे की तरफ लाइन नहीं मिली, मामला खत्म, गड़बड़। तीसरे वाले में मुझे ट्राइएंगल दिख रहा है, बड़ा वाला भी दिख रहा है और छोटा वाला भी दिख रहा है। इधर से इधर की तरफ आऊंगा, इधर की तरफ आऊंगा, इधर लाइन, और इधर जाऊंगा तो इधर लाइन। ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर सी, सभी का एकदम शानदार जवाब ऑप्शन नंबर सी, अति सुंदर। फिगर को कंप्लीट करना है, कंप्लीट द फिगर. इस आकृति को पूर्ण करना है और पूर्ण करने पर कौन सा ऑप्शन सबसे सटीक होने वाला है। मात्र दो सेकंड का क्वेश्चन है, दो सेकंड का। एग्जाम में थोड़ा सा टाइम क्यों लगता है? क्योंकि वहां पर ऑनलाइन एग्जाम में आपकी फिगर जो होती है ना, पहले पहली स्क्रीन पर क्वेश्चन फिगर मिलेगी और नीचे की स्क्रीनों पर आपको आंसर फिगर मिलती है, तो थोड़ा सा देखने में समय लग जाता है। करोगे कैसे कंप्लीट? सबसे पहले इस वाले स्क्वायर को कंप्लीट करोगे, फिर सर्कल को कंप्लीट करोगे, इस वाले स्क्वायर को यहाँ कंप्लीट करोगे, ये वाला इससे यहाँ कंप्लीट होगा, बाकी सारी चीजें आपकी आ चुकी हैं। पहचानो भैया कौन सा ऑप्शन आपका आंसर होने वाला है, ये पहचानो फटाफट से आपका आंसर कौन सा है। यहाँ सर्कल काट दिया, बिल्कुल गलत, यहाँ सर्कल काट दिया, बिल्कुल गलत, यहाँ लाइन काट दी, बिल्कुल गलत। ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट, छह व्यक्ति अक्षय, अनुराग, अमित, अनुभव, आर्यन, आशीष एक सीधी पंक्ति में उत्तर की ओर अभिमुख होकर बैठे हैं। इनको बिठाओ बेटा, क्या होने वाला है आंसर? सभी लोग इनको बिठाएंगे, क्या आंसर होने वाला है? छह व्यक्ति हैं और उत्तर की तरफ मुख करके बैठे हैं, उत्तर की तरफ नॉर्थ डायरेक्शन में फेस करके बैठे हुए हैं छह व्यक्ति। एक, दो, तीन, चार, पांच और ये वाला छह। छह व्यक्ति बैठे हुए हैं नॉर्थ की तरफ फेस करके। अक्षय और अमित किसी भी सिरे पर नहीं बैठे, ठीक है। अमित और अनुभव परस्पर निकटतम पड़ोसी है। आर्यन दाएं सिरे से दूसरा है, एक का हमको फिक्स कर दिया, आर्यन दाएं सिरे से दूसरा है, आर्यन दाएं सिरे से दूसरा है तो आर्यन को यहां बिठाऊंगा, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, एकदम शानदार। अनुभव और आशीष के बीच केवल अक्षय बैठा है, अनुभव और आशीष के बीच केवल अक्षय बैठा है, और अमित और अनुभव लास्ट में नहीं है, तो अनुभव ना तो यहाँ हो सकता ना यहाँ हो सकता। और ये कह रहा है आशीष और अनुभव के बीच केवल अक्षय बैठा है, तो क्या मैं आशीष को यहाँ बिठा सकता हूँ? पॉसिबल है। देखो दो केस पॉसिबल बनेंगे, वो दोनों ही बताऊंगा। आशीष यहाँ भी हो सकता है, आशीष यहाँ भी हो सकता है, है ना। आशीष और अनुभव के बीच में केवल अक्षय बैठा है, तो अनुभव यहाँ आ जाएगा, अनुभव। और इनके बीच में केवल अक्षय बैठा है तो अक्षय को यहां बिठा दूंगा। पहला केस तो ये बनेगा पॉसिबल। आशीष, आशीष, थोड़ा आशीष को सही लिख लेना भाई, इसमें बड़ी मात्रा दी है। आशीष इधर भी हो सकता है और आशीष इधर भी हो सकता है, और अनुभव के बीच में अक्षय है तो अनुभव यहां पर हो जाएगा, बीच में अक्षय होना चाहिए, अक्षय आ चुका है। चलो कौन सा केस पॉसिबल होगा वो देखते हैं अभी। अमित अनुराग के बाईं ओर दूसरा है, अमित अनुराग के, ये अनुराग था अनुभव था भाई, ये ये अनुभव था, पूरा नाम लिखना पड़ेगा, अनुभव, अनुभव। अब कह रहा है अमित अनुराग के बाईं ओर दूसरा, अमित अनुराग के बाईं ओर दूसरा, ये ऊपर वाला केस पॉसिबल ही नहीं है कि इसके बाएं दूसरा मैं नहीं बिठा सकता, तो इस केस को आप हटा दोगे क्योंकि ये केस पॉसिबल ही नहीं है, नहीं बन सकता, नहीं बन सकता, क्योंकि अमित को, अमित को अनुराग के बायां दूसरा बनाना है, अनुराग का बायां दूसरा बनाना है किसको? अमित को। अमित यहां पर बिठाना ही पड़ेगा। अब क्या बोला था, अमित अनुराग के बाईं ओर दूसरे स्थान पर है, अमित और अनुभव परस्पर निकटतम पड़ोसी हैं, अमित और अनुभव पड़ोसी भी हैं, बिल्कुल ठीक बैठ गए। पूछा क्या गया है, अनुराग और अमित के बीच में कौन है? अनुराग और अमित के बीच में बैठने वाला इंसान है आर्यन। आर्यन होगा इस प्रश्न का सही जवाब। अमित और अनुराग के बीच में है आर्यन। नेक्स्ट, यहां कौन सा समीकरण सही होने वाला है यदि भाग और माइनस को परस्पर बदल दिया जाए तो? इस बार क्वेश्चन ऐसे आए थे एग्जाम में, सीएचएसएल के एग्जाम में। देखो जरा, भाग और गुणा को बदलने से दोनों इक्वेशनों को सॉल्व करना है और बताना है कि कौन सा सही होगा और कौन सा गलत होगा, कौन सी इक्वेशन राइट होगी और कौन सी रॉन्ग होगी। भाग और माइनस, माइनस इधर रख देना और भाग इधर रख देना, तीन से कट जाएगा पंद्रह ती पैंतालीस, ठीक। अठारह छिक्कू एक सौ आठ, एक सौ आठ और तैतालीस दो सौ इक्यावन, दो सौ इक्यावन माइनस के पंद्रह, ग्यारह में से पाँच गया छः और चार में से गया तीन, दो सौ छत्तीस बिल्कुल राइट है। पहली वाली तो बिल्कुल राइट है, फर्स्ट वाली इक्वेशन तो बिल्कुल राइट है। दूसरी वाली पर आ जाओ, दूसरी वाली पर आ जाओ।
माइनस और भाग को बदलना था, यहाँ भाग रखूंगा, इधर मैं माइनस रखूंगा। क्या केस पॉसिबल है? सात एकम सात, सात नाम तिरसठ प्लस के सोलह गुणा ग्यारह करूंगा तो ग्यारह छिक्के छियासठ, एक सौ छिहत्तर हो जाएगा, माइनस का थर्टी सेवन, नौ छः पंद्रह हासिल गया एक, सात और दो नौ, एक सौ पचानवे में से सैंतीस माइनस करना है, पंद्रह में से सात गया आठ बचा, और इधर आठ में से तीन गया पाँच बचा, एक सौ अट्ठावन। ये भी, ये वाली भी सही आ रही है, ये तो दोनों सही आ रही हैं, है ना। बोथ राइट, बोथ राइट बिल्कुल सही जवाब होगा, दोनों सही हैं, एक और दो दोनों। किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या? यहाँ दोनों की दोनों इक्वेशन जो हैं वो हमारी राइट होने वाली हैं। बढ़ता हूं मैं नेक्स्ट की तरफ। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, आपको यहाँ बताना है कौन सा शब्द तीसरे नंबर पर आने वाला है, कौन सा शब्द तीसरे नंबर पर होने वाला है। फटाफट से बताओ आपका आंसर क्या होने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी लोग आपका आंसर क्या होगा इस प्रश्न का सही जवाब। पिछले वाले में डाउट है क्या किसी को? क्या दिक्कत हुई? तीन से पंद्रह बार कट गया, अठारह छिक्कू एक सौ आठ और तैतालीस और आठ इक्यावन, ये हो जाएगा दो सौ इक्यावन, दो सौ इक्यावन में से पंद्रह घटाऊंगा दो सौ छत्तीस हो जाएगा, ठीक है। सात से कट जाएगा एक सौ तैतीस, उन्नीस बार प्लस के ग्यारह छिक्के छियासठ और ग्यारह कम ग्यारह और छः सत्रह एक सौ छिहत्तर, और ये सैंतीस माइनस करना है, नौ छः पंद्रह पाँच हासिल गया एक, सात दो नौ, एक सौ पचानवे। सही तो आ रहा है बेटा, सही है दोनों। नेक्स्ट यहां बताना है कौन सा तीसरे नंबर पर आएगा। तो कॉमन चीजों को आप हटा दोगे। सबसे पहले I S O हर किसी में कॉमन है, I S O हर किसी में कॉमन है, I S O हर किसी में कॉमन, I S O हर किसी में कॉमन है, ठीक है। फिर एम आ रहा है, इधर आई है, ये एल है भाई, ये थोड़ा सा कंफ्यूज, एल है भाई, ये एल है, इसको एल मानकर चलना। और इधर भी एल है, इधर एन है, इधर टी है, इधर एल है। तो एल वाले पहले आएंगे या एम वाले? एल वाले पहले आएंगे, इसका हटा देना, एल यहां से हटा दो, एल यहां से हटा दो और एल यहां से। ए वाला सबसे पहले आएगा चार नंबर। आई और ओ में ये आएगा दूसरा नंबर पर यहां, और तीसरे नंबर पर गया, तीसरे नंबर पर गया ये पांच नंबर वाला, पांच नंबर वाला तीसरे नंबर पर पूछा गया था, तो ये आपका आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट, अभिषेक एक बिंदु से शुरू करते हुए दक्षिण की तरफ 15 मीटर चला, वह बाएं मुड़ा 20 मीटर चला, इसके बाद वह फिर से बाएं मुड़ा और 15 मीटर चला, फिर पुनः बाएं मुड़ा और 35 मीटर चला, बिंदु बी पर पहुंच गया। बिंदु ए के संबंध में बिंदु बी कितनी दूरी पर और किस दिशा में स्थित है, ये आपको बताना है। चेक करो फटाफट से, 15 सेकंड के अंदर अंदर आंसर। 15 वेस्ट, ठीक है। ए से शुरू करा, दक्षिण की तरफ गया, कितनी कितनी दूर चला, 15 चला बस केवल। फिर वह बाएं मुड़ा और 20 मीटर चला, बायां किधर होगा, इधर 20 मीटर चला, चला गया, कोई दिक्कत नहीं है। फिर बाएं मुड़ा 15 चला, बाएं मुड़ा 15 चला, इसके सामने ही आ गया बिल्कुल जहां से चल रहा था, है ना, इस प्रकार से। फिर यहां से 35 मीटर चलता है बाएं मुड़कर, है ना, बाएं मुड़कर 35 मीटर, 20 तो ये हो जाएगी, 15 और चला जाएगा, ये 15 हो जाएगी और ये वाली 20 हो जाएगी। ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट था, स्टार्टिंग पॉइंट, और ये इसका एंड पॉइंट है भैया, एंड पॉइंट। कितनी दूर है, 15 मीटर पश्चिम में है, 15 मीटर वेस्ट में है। वो कह रहा है कि बिंदु बी पर पहुंच गया, बिंदु ए, ये बिंदु ए है, इसके बारे में बोला गया ये बिंदु हमारा ए है और ये बिंदु बी है। ये बिंदु कौन सा है, ये बिंदु बी है, तो वो 15 मीटर पश्चिम की तरफ है। नेक्स्ट, यहाँ क्वेश्चन मार्क लगाए, यहाँ आपको बताना है कि सीरीज में क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सा नंबर आने वाला है, कौन सा नंबर होने वाला है। सभी लोग फटाफट से इसका आंसर दे देंगे। तिहत्तर सौ पचास, तिहत्तर सौ पैंतालीस, तिहत्तर सौ पैंतालीस दो बार क्वेश्चन मार्क, तिहत्तर सौ साठ, तिहत्तर सौ पिछहत्तर, क्या आपका आंसर होगा? गौरव भैया बहुत शानदार, चौधरी जी बहुत शानदार, गजब, अति सुंदर। पचास से पैंतालीस पर जाना है तो यहां तो माइनस के फाइव हो रहे हैं, पैंतालीस से पैंतालीस कुछ नहीं, जीरो का डिफरेंस। फिर यहां मुझे डिफरेंस निकालना है, यहां निकालना है और यहां मैं चेक कर लूंगा। साठ और पिछहत्तर में प्लस का पंद्रह हो रहा है भैया, प्लस फिफ्टीन, माइनस जीरो, पाँच के गैप पर ले जाओ, पाँच और दस, सभी में पाँच पाँच का गैप बना लेना। यहाँ भी पाँच का डिफरेंस, यहाँ पर भी पाँच का डिफरेंस, यहाँ पर भी पाँच का डिफरेंस और यहाँ पर भी पाँच का डिफरेंस। तो इसका अर्थ है तीन तिहत्तर सौ पैंतालीस में पाँच जोड़ना है तो तिहत्तर सौ पचास जो होगा वो आंसर होगा, तिहत्तर सौ पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। पॉइंट को ग्यारह लिखा गया है, ग्रैंड्स को ग्यारह लिखा गया है, हेमंत को क्या लिखा जाएगा बताना जरा।
बताओ वही क्या आया आपका आंसर? पी सोलह पर होता है, ओ पंद्रह पर होता है, आई नौ पर होता है, एन चौदह पर होता है, टी बीस पर होता है। ग्यारह बनाना है, कहीं ऐसा तो नहीं है नंबर ऑफ लेटर के साथ खेल रहा हो। पांच दूनी दस और एक ग्यारह, लेकिन इधर नहीं है क्योंकि तीन दो पाँच और दो सात हैं, तो सात दूनी चौदह है भैया, फिर तो मामला खराब है, है ना। तो सोलह पंद्रह इकतीस नौ चालीस और चौदह चौवन और बीस कितना हो गया चौहत्तर। चौहत्तर की भी यूनिट डिजिट को जोड़ रहा है, सात और चार कितना ग्यारह, सात और चार ग्यारह। यहां चेक करूंगा, जी सात पर, आर अट्ठारह पर, ए एक पर, एन चौदह पर, डी चार पर, एस उन्नीस पर और टी बीस पर। जोड़ना सबको, सात अठारह पच्चीस और एक छब्बीस, छब्बीस और चौदह कितना हो जाएगा चालीस, चार चवालीस, चवालीस और उन्नीस तिरसठ, तिरसठ और बीस तिरासी, एट्टी थ्री, एट्टी थ्री को ऐड करोगे आठ और तीन कितना हो जाएगा ग्यारह, ये भी ग्यारह बन गया। यानी कि रियल सम के बाद भी डिजिट सम लगाया है, रियल सम के बाद भी डिजिट सम है। आठ पाँच तेरह एक चौदह और बीस, सबकी रियल वैल्यू लिखो। आठ पाँच तेरह तेरह छब्बीस और एक सत्ताईस और चौदह कितना हो जाएगा सत्ताईस चौदह इकतालीस और बीस इकसठ, सिक्सटी वन। सिक्सटी वन का डिजिट सम करूंगा, सिक्स प्लस का one is equal to seven, seven आपका बिल्कुल सही जवाब। डिजिट सम है रियल सम के बाद भी, रियल सम के बाद डिजिट सम, अंकों का योग। नेक्स्ट, एक निश्चित कोड भाषा में ग्लोब को इस प्रकार लिखा गया है, कोड्स को इस प्रकार लिखा गया है, तो स्मार्ट को कैसे लिखा जाएगा? अल्फाबेट सीरीज के थोड़े ज्यादा क्वेश्चन लाइए सर, कल मॉर्निंग की क्लास में कराऊंगा, ठीक है ना। अल्फाबेट सीरीज है और आपका रिपीटेड सीरीज, दो चैप्टर एक ही क्लास में, छोटे चैप्टर हैं, आसान है। यहाँ क्या लॉजिक है भाई? जी सात पर, एच आठ पर, प्लस का वन, एल बारह और पच्चीस में लॉजिक नहीं है। फिर ओ पंद्रह और अट्ठारह, बी दो और आई, कुछ बात बनी क्या? फर्स्ट से लास्ट पर जाना, सात और तीन दस, प्लस का थ्री, ये तो ठीक लग रहा है। बारह में से तीन गया नौ, अब की बार माइनस थ्री, पंद्रह प्लस का तीन अट्ठारह, फिर दो माइनस का इधर तीन है और पाँच प्लस का तीन है, एक बार प्लस एक बार माइनस ऐसे कर रहा है, फर्स्ट से लास्ट पर जाना है।
तो यहाँ आप देखोगे फर्स्ट से लास्ट पर जब आप जाओगे तो प्लस का थ्री करना पड़ेगा, ऐसे कर लेना, है ना। स्मार्ट का हमको निकालना था एस एम ए आर टी, तो हम क्या करेंगे फर्स्ट वाले में लास्ट में पहुंचाना है हमको, तो फर्स्ट वाले का प्लस थ्री के साथ प्लस थ्री करके उन्नीस और तीन कितना होता है, बाईस पर वी होता है। फिर माइनस का थ्री करना है, तेरह में से तीन घटाओगे तो दस पर जे आ जाएगा। फिर प्लस का थ्री करना है, एक और तीन चार पर करोगे तो डी आ जाएगा। फिर माइनस थ्री, अठारह में से तीन गया पंद्रह पर ओ आ जाएगा। फिर प्लस का थ्री करना है, बीस और तीन तेईस पर क्या आएगा, डब्लू आएगा। W O D J V, W O D J V, W O D J V, option number first. Next, हाथी, सूंड, मछली, गलफड़े, कंगारू क्या? हाथी के क्या होती है, सूंड होती है। मछली के क्या होती है, गलफड़े होते हैं। कंगारू के क्या होते हैं, सींग होते हैं कंगारू के? नहीं। थैली होती है, थैली होती है जिसमें वो अपने बच्चे को छुपा कर रखता है, है ना, थैली होती है, बिल्कुल ठीक है। ठेला, ठेला तो बिल्कुल ही गलत है। थूतन क्या चीज होती है, मजल होता है देसी भाषा में मछूका, है ना। देखा नहीं है जो छोटे जानवरों के जैसे गाय भैंस के जो बछड़े होते हैं उनके मुंह पर लगा दिया जाता है जिससे कि वो मट्टी ना खाएं, मछूका बोलते हैं उसको, ठीक है। तो वही चीज़ है, ये भी गलत होगा, तो सींग भी नहीं, तो सबसे बेस्ट है थैली, थैली। नेक्स्ट, नेक्स्ट और लास्ट, फटाफट से बताओ इसका सही जवाब क्या होगा। सत्रह तेरह अड़सठ पचपन छियालीस चार सौ पिचानवे, यहां आपको बताना है, यहां आपको बताना है कि कौन सा सेट इन दोनों सेट के समान होने वाला है, सिमिलर सेट जिसको बोलते हैं। सुअर के मुख को थूतन बोलते हैं? नहीं। सत्रह तेरह अड़सठ, भाई बहुत ही अच्छा लॉजिक है, बहुत ही अच्छा लॉजिक है, बहुत ही शानदार लॉजिक। क्या है, सत्रह माइनस का तेरह है ना, और सत्रह में ही उसकी गुणा कर दी, सत्रह में से तेरह, यानी कि इन दोनों का जो डिफरेंस है ना चार आ रहा है ना, चार की गुणा सत्रह में कर दी, पचपन में से छियालीस नौ, नौ की गुणा कर दी इसमें, तो ऐसे ही अगले वाले में बन रहा है पचपन के साथ पचपन में से जब मैं छियालीस घटाऊंगा उसकी गुणा कर रहा है, यहां बन गया सत्रह चौके अड़सठ और यहां बन जाएगा आपका चार सौ पिचानवे। देख लो जरा, पचपन में से छियालीस गया नौ, नौ पंजे पैंतालीस का पाँच, नौ पंजे पैंतालीस और चार उनचास। तो ऐसा ही लॉजिक हमको ढूंढना है। उनहत्तर और छः पिछहत्तर, छः पंजे तीस और हासिल गया तीन, छः सत्ते बयालीस और तीन पैंतालीस गलत हो जाएगा।
यहाँ उनसठ और नौ और छः पंद्रह, छः छः पंजे तीस, छः छिंग छत्तीस और तीन, ये भी गलत हो जाएगा। उनतालीस और छः पैंतालीस, छः की गुणा करूंगा, छः पंजे तीस, छः चौक चौबीस और तीन सत्ताईस। Option number B, option number B एकदम शानदार, एकदम गजब। किसी को कोई समस्या कोई परेशानी हो तो बताओ फटाफट से। और ये आपका आज का होमवर्क, ये आपका होमवर्क है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखोगे, जो भी आपका आंसर आए कमेंट बॉक्स में लिख देना इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। साहिल ठाकुर बेटा कॉन्सेप्ट क्लास जो अगर आपको यूट्यूब पर चाहिए फ्री तो वो दोपहर के एक बजे चलता है, दिल्ली पुलिस का बैच। और बाकी सुबह सी एच एस एल में सात बजे आपकी रीजनिंग होती है, वो बैच में होती है एप्लीकेशन पर, ठीक है। तो सभी को बेटा मेरी तरफ से आज के लिए नमस्कार है। कल फिर मिलते हैं आपसे अपने वाले समय पर शाम को पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर। तब तक के लिए सभी को नमस्कार, धन्यवाद, टाटा, बाय बाय।